Sapno ka Divyalok AstroDreams में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, आज इस सपने का विश्लेषण जानेंगे। वह है सपने में भूकंप देखना या भूकंप की दरारें आई हुई देखना या भूकंप से अपने आप को दूर भागते हुए देखना। प्रिय दर्शकों, सपने साइकोलॉजिकल रीज़न से भी आते हैं। कुछ सपने साइकोलॉजिकल रीज़न से आने के ज़्यादा कारण रहते हैं। जब आप अपनी लाइफ में अनस्टेबिलिटी फेस कर रहे होते हैं, मेनली अपनी जॉब को लेकर के, अपनी पढ़ाई को लेकर के या अपनी किसी और पर्सनल लाइफ को लेकर के, आपको लगता है कि उसमें कोई समस्या आ सकती है, कोई प्रॉब्लम आ सकती है, जब आपको आशंकाएँ मन में ज़्यादा रहती हैं तो आपको सपने में दिखाई दे सकता है कि भूकंप आ रहा है या भूकंप की दरारें आपको दिखाई दे सकती हैं। और जब आप अपनी लाइफ में किसी सिचुएशन को फेस नहीं करना चाहते हैं और आपको पता है कि वो सिचुएशन आपको कन्फ्रंट करनी पड़ेगी और आप उस सिचुएशन से भागना चाहते हैं, तब भी आपको दिखाई दे सकता है कि भूकंप आ रहा है और आप उस जगह से अपने आप को सेव करने के लिए दूर भाग रहे हैं। अब जान लेते हैं कि भविष्य का क्या संकेत होता है। सपने में यदि आप भूकंप आया हुआ देखते हैं तो यह सपना रिलेशनशिप में ब्रेकअप होने को, रिलेशनशिप में दूरियाँ बढ़ जाने की ओर भी संकेत करता है। चाहे वो फिर आपने देखा हो यह सपना कि भूकंप आ रहा है और आप भूकंप के कारण आपका घर और आप ज़मीन के अंदर जा रहे हैं, या फिर आपने किसी और के लिए ये सपना देखा। अगर आप सड़क में देखते हैं कि बहुत बड़ी बड़ी दरारें पड़ रही हैं भूकंप के कारण, गाड़ियाँ उलट पलट रही हैं, तो यह सपना किसी ऐसी दुर्घटना की ओर संकेत करता है जो आपके सराउंडिंग में हो सकती है। कोई भी अनसर्टेनिटी या किसी को कोई दुख आ सकता है, कोई समस्या आ सकती है, किसी के बारे में बुरी खबर सुन सकते हैं, या फिर आप सपने में देखते हैं कि दरार आ रही है और उसमें आप धंसते हुए जा रहे हैं, तब भी यह सपना कर्जे की ओर या फिर किसी आपकी लाइफ में, चाहे वो जॉब की तरफ से क्राइसिस आए या फिर आपकी लाइफ में कोई पर्सनल क्राइसिस आए, उसकी ओर भी संकेत करता है। और सपने में यदि आप देखते हैं कि भूकंप से आप दूर भाग रहे हैं और आपको कोई टेंशन नहीं है, कोई साइकोलॉजिकल रीज़न नहीं है, तब यह सपना संकेत करता है कि आपकी लाइफ में कोई समस्या तो आएगी, कोई प्रॉब्लम तो आएगी, लेकिन आप किसी न किसी तरह से उस समस्या से अपना बचाव कर लेंगे या बचाव करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।